नमस्कार दोस्तों, आज हम मिलेंगे हमारे एक पेशेंट जिन्होंने urethroplasty करवाई है। Urethroplasty urethral stricture की ट्रीटमेंट है और जैसा कि हमने कई बार डिस्कस किया है कि urethroplasty एक परमानेंट क्योर का ऑप्शन है। कई पेशेंट्स आते हैं जो OIU करवा चुके होते हैं, यानी कि Endoscopic treatment करवा चुके होते हैं और सेल्फ डायलिटेशन पे होते हैं। पर हम उनको एडवाइस करते हैं कि यदि आपको इस डायलिटेशन से बचना है या बार बार जो फ्लो कम हो रहा है और फ्लो कम होने की वजह से जो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो रहा है उसके लिए urethroplasty करवाइए। तो आज हमारे पास हैं हमारे एक पेशेंट जो काफ़ी दूर से आए हैं और जिनकी urethroplasty हमने लगभग सात महीने पहले करी थी। तो सर, आपका पहला डायग्नोसिस कब था? जब आपका, कब आपका फ्लो सबसे पहले कम हुआ था?
और करीबन हमको लग रहा है कि पेशाब एकदम रुक चुका था करीबन आठ नौ महीना पहले।
अच्छा।
उसके बाद फिर हम आपके पास आए तो आपने फिर उसको ये किया, दूरबीन के द्वारा किया।
हम्म हम्म। दूरबीन के द्वारा उसको किया।
उसके बाद फिर पेशाब रुका तो फिर दोबारा आए, तब आपने उसे प्लास्टिक से ये करके किया।
पर यूजुअली सर का stricture काफ़ी प्रॉक्सिमल था, यानी कि प्रोस्टेट के पास था। ऐसे में यंग पेशेंट्स जैसे सर हैं, उसमें हम कई बार एडवाइस करते हैं और दूर दूर रहते हैं कि जितना ज़्यादा वो डायलेट कर पाएँ, थोड़ा टाइम निकालने के लिए कर लें। बट सर के केस में वो पॉसिबल नहीं हो पाया था।
जी।
ऐसा क्योंकि उनको शायद एक सीजर एपिसोड आ गया था या एक सिंकोप यानी थोड़ा बेहोशी का एपिसोड आ गया था। कहने का मतलब शरीर उस प्रोसीजर के लिए रेडी नहीं था। तो urethroplasty का डिसीजन आपने जब लिया था लगभग फरवरी में, तो क्या आपके मन से गुजर रहा था? क्या आपको लगा कि क्यों कराना चाहिए ये?
नहीं, हमें लगा कि अगर ये कराने से, जब सबसे हमारी बात हुई तो हमें लगा कि ये कराने से ये एक परमानेंट इलाज है, तो ये हो जाएगा तो अच्छा रहेगा, इसलिए मैंने आपसे संपर्क करके इसे कराया।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। आपको शुगर भी है, शुगर के रहते रहते आपने डिसीजन लिया।
जी जी जी।
कहने का मतलब कि शुगर कोई ऐसे कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है या हमने मुंह की छाल ली तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
जी।
तो जब मुंह की छाल ली तो आप कितनी देर में खाना खा पाए थे?
हम उसके बाद दाल का पानी से हमको लगता है कि नौ आठ नौ घंटा के बाद मैंने खा लिया था।
हाँ जी, दाल का। ठीक है सर, बढ़िया है, बढ़िया है। ओवरऑल कितने घंटे चला प्रोसीजर? आप आप जब आप गए, आप बेहोश हुए और जब आप वापस आए, कितना घंटे में होश आया आपको?
हमको लग रहा है कि डेढ़ से दो घंटे में हमें होश आ गई थी।
हम्म हम्म। और कैथेटर कितना लंबा रहा सर आपका, नल की जो पेशाब की है?
वो आपने लगाया था हमें करीबन चौदह दिन।
हाँ सर, चौदह से अट्ठाईस दिन लगाया था सर।
हाँ हाँ जी जी अट्ठाईस दिन।
हाँ हाँ हाँ। वो कैसा ड्यूरेशन रहा, आपकी रिकवरी कैसी रही? हालांकि आपका तो घर यहाँ भी है एक।
जी जी जी। वो उसके बाद हमें बहुत अच्छा रिलीफ फील हुआ। उसके बाद फिर अभी तक हमारा वैसा कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा है।
चलो चलो गुड। यूजुअली कहा जाता है कि यदि buccal mucosa urethroplasty, जो कि stricture urethra की एक ट्रीटमेंट है, जो कि फ्रैक्चर की वजह से नहीं है, जो कि जिसमें हम अनास्टोमोटिक urethroplasty नहीं करते, यदि छः महीने तक बढ़िया चल जाए तो लाइफ लॉन्ग रिजल्ट मेंटेन रहता है। सर का छः महीने बाद का फ्लो 18 है और अच्छा कर्व है और सर अच्छा वॉल्यूम पास कर पा रहे हैं और डायलेट भी नहीं करना पड़ रहा, कंफर्टेबल हैं, urine से ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और इस एज में जो कि प्रोस्टेट की भी कभी कभी दिक्कत आ जाती है कि उसकी मेडिकेशन से भी काफ़ी रिलीफ है सर को। तो आशा करते हैं सर कि यही मेंटेन रहेगा आगे और कोई दिक्कत नहीं आएगी।
जी जी।
बट हाँ, थ्री मंथ्स या सिक्स मंथ में एक बार यूरोफ्लो हम थोड़े दो से तीन साल कराएंगे।
बिल्कुल सर।
धन्यवाद सर।